27 फरवरी को बिहार में होने वाले megha छात्रवृत्ति परीक्षा का केंद्र बदल गया है। तो कौन जिला में बदला है और कौन कौन सा केंद्र बदला है, नया केंद्र कहाँ बना है, तो उसके बारे में इस वीडियो में जानकारी देंगे। तो इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। उससे पहले मैं एक और जानकारी देना चाहता हूं कि अगर आपने megha छात्रवृत्ति परीक्षा का फॉर्म भरा है, चाहे आप किसी भी स्टेट से आते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको NMS से रिलेटेड सारी जानकारी इसी चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिलता है। तो आगे आपको परीक्षा के बाद भी ज़रूरत पड़ेगा, परीक्षा के बाद आपको रिजल्ट कब आएगा इसकी ज़रूरत पड़ेगी, रिजल्ट आने के बाद क्या प्रोसेस होता है, तो हमेशा आपको इस चैनल की ज़रूरत पड़ती रहेगी। तो इसलिए हम रिक्वेस्ट करते हैं कि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि सारी जानकारी यहीं से आपको मिलेगा कि कब कैसे क्या करना है। तो चलिए इस वीडियो में हम बताते हैं कि कहाँ कहाँ पर सेंटर बदला है। तो यह जो जानकारी भेजा है हमें तो छोटू कुमार सिंह भोजपुर ज़िला से और ओम प्रकाश पंडित, इन दोनों ने ये जानकारी भेजी है, तो उनको बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप भी कोई जानकारी देना चाहते हैं NMS से रिलेटेड तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है या चैनल के अबाउट सेक्शन में लिंक है, या अगर आप लिंक पर नहीं जाना चाहते हैं तो टेलीग्राम अगर चलाते हैं तो उस पर सर्च करना है SHRVAN Shravan Kumar Sagar search करना है और मेरा आ जाएगा ग्रुप का लिंक, तो वहाँ पर आप ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं कि कहाँ कहाँ सेंटर बदला है। तो ये देख सकते हैं आरा, तो ये जो सेंटर बदला है, दो सेंटर बदला है, ये भोजपुर जिला में। यहाँ लिखा हुआ राष्ट्रीय आय सह megha छात्रवृत्ति परीक्षा योजना 2022-23 के लिए बनाए गए दो परीक्षा केंद्रों को बदल दिया गया है। परीक्षा 27 फरवरी को होना है। SB +2 school के बदले, तो जिसके एडमिट कार्ड में लिखा होगा SB +2 school, तो वहाँ नहीं जा करके अब जाना है श्री जैन कन्या पाठशाला +2 स्कूल। और दूसरा है टाउन +2 स्कूल के बदले अमीर चंद्र बालिका +2 स्कूल को निर्धारित किया गया है। तो जो भी छात्र हमारे चैनल पे भोजपुर जिला से जुड़े हैं तो इस वीडियो को अधिक से अधिक ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा ताकि विद्यार्थी को कोई परेशानी नहीं हो। इस